Hey guys, welcome you all once again. So आज की इस वीडियो में हम लोग अपने रजिस्टर्स की सेटिंग्स को देखेंगे Timer 2 के CTC Mode के लिए। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर पता होना चाहिए CTC Mode है क्या और ये कैसे वर्क करता है। तो इस चीज़ के लिए आप इससे प्रीवियस जो वीडियो है उसको ज़रूर से देख लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पर मैंने Timer के CTC Mode की वर्किंग को अच्छे से एक्सप्लेन किया है। तो फिलहाल हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लोगों का T C C R two register है, इसको हम लोग Timer काउंटर कंट्रोल रजिस्टर 2 भी बोलते हैं और यही रजिस्टर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हम लोगों का यहाँ पर है। और ये बेसिकली आपका एक 8 बिट का रजिस्टर है, तो वन बाय वन इसके बिट्स को हम लोग देख लेंगे। सो, सबसे पहले यहाँ पर हम लोगों का जो बिट नंबर 0, 1 एंड 2 है, ये बेसिकली आपके प्री स्केलर्स को सेट करती है। बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर आप अगर देखें तो वैल्यूज़ आपकी इसकी 0, 0 और 0 होती है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं टेबल है हम लोगों की। जब आपकी तीनों वैल्यूज़ यहाँ पर 0 0 0 होती हैं तो उस कंडीशन में हम लोगों का Timer काउंटर स्टॉप रहता है, मतलब कि आपका Timer काउंटर यहाँ पर रन नहीं होगा अगर आपकी ये वैल्यूज़ 0 0 और 0 हैं। इसके बाद अगर आप अपने Timer को रन करना चाहते हैं तो आपने कुछ ना कुछ क्लॉक पल्स अपने Timer को देना पड़ता है। अगर आप यहाँ पर क्लॉक पल्स को डिवाइड करना चाहते हैं किसी प्री स्केलर से तो उसके करस्पॉन्डिंग आपके पास यहाँ पर अलग-अलग ऑप्शंस हैं और जो प्री स्केलर आप यूज़ करना चाहते हैं उसके करस्पॉन्डिंग आपने अपनी ये जो तीनों बिट्स हैं इनको सेट करना होगा। सपोज अगर आप यहाँ पर 8 प्री स्केलर लेना चाहते हैं तो उस कंडीशन में आपने यहाँ पर वैल्यूज़ 0 1 0 देनी होंगी। सिमिलरली अगर आप यहाँ पर 1024 प्री स्केलर लेना चाहते हैं तो उस कंडीशन में आपने यहाँ पर वैल्यूज़ 1 1 और 1 देनी होंगी। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कौन से प्री स्केलर को चूज करना चाहते हैं। नेक्स्ट, इसके बाद हम लोगों का यहाँ पर बिट नंबर 3 और बिट नंबर 6 आती है। इनको हम डब्ल्यू जी एम टू जीरो और टू वन बोलते हैं और ये बेसिकली आपके Timer के मोड को डिफाइन करते हैं। बाय डिफॉल्ट यहाँ पर आप देख पाएंगे हम लोगों की जो वैल्यूज़ हैं वो 0 और 0 हैं। तो जब आपकी यहाँ पर वैल्यूज़ दोनों 0 0 होती हैं उस कंडीशन में आपका जो Timer है वो नॉर्मल मोड में रन होगा। और फिलहाल हम यहाँ पर CTC Mode की बात कर रहे हैं, तो CTC Mode में अगर आप अपने Timer को रन करना चाहते हैं तो उस कंडीशन में आप लोगों ने डब्ल्यू जी एम टू वन को यहाँ पर वैल्यू 1 देनी पड़ेगी और आपका डब्ल्यू जी एम टू जीरो को वैल्यू आपने 0 देनी पड़ेगी। सिमिलरली अगर आप यहाँ पर फास्ट PWM या फिर, अ, फेस करेक्ट PWM यूज़ कर रहे होते तो उसके करस्पॉन्डिंग आपने कुछ ऐसी वैल्यूज़ देनी पड़ती हैं। नेक्स्ट, इसके बाद हम लोगों के पास यहाँ पर बिट नंबर फोर्थ और फिफ्थ है, इनको हम कॉम टू जीरो और टू वन भी बोलते हैं। और ये जो बिट्स हैं ये बेसिकली आपके कंपेयर आउटपुट मोड को डिफाइन करते हैं।
देखिए बेसिकली होता क्या है, हम लोगों की जो सेवनटीन्थ नंबर पिन है ये मल्टीप्लेक्स्ड होती है, मतलब कि इसको आप चाहें तो GPIO पिन की तरह यूज़ कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो इसको एज OC2 भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर OC2 का मतलब है आउटपुट कंपेयर पिन, ठीक है। जब भी आप लोगों का यहाँ पर कंपैरिजन मैच होता है उस कंडीशन में आप चाहें तो जो सेवनटीन्थ नंबर पिन है इसके थ्रू अपनी पल्सेस को जनरेट कर सकते हैं। अब ये जो पल्सेस हैं इनको आप किस वे में जनरेट करेंगे ये हम लोग बेसिकली डिफाइन करते हैं अपने फोर्थ और फिफ्थ नंबर बिट से। तो बाय डिफॉल्ट आप लोगों का यहाँ पर जो वैल्यूज़ हैं ये ज़ीरो और ज़ीरो हैं। तो जब आपकी यहाँ पर कॉम्प टू ज़ीरो और टू वन की वैल्यूज़ ज़ीरो ज़ीरो होती हैं, इस कंडीशन में हम लोगों का जो ओ सी टू है वो डिसकनेक्टेड रहता है, मतलब कि आपका जो पिन है वो एज GPIO pin ही यूज़ होगी। और सेकेंडली अगर आप यहाँ पर टॉगल मोड यूज़ करना चाहते हैं तो उस कंडीशन में आपने यहाँ पर वैल्यूज़ ज़ीरो और वन देनी होंगी। तो बेसिकली यहाँ पर होगा क्या, जैसे ही आपका फर्स्ट टाइम कंपैरिजन मैच करेगा उस कंडीशन में आपकी जो वैल्यू है अगर वो इनिशियली ज़ीरो है तो वो वन हो जाएगी, और नेक्स्ट टाइम जब फिर से कंपैरिजन होगा तो ये वैल्यू आपकी वन से ज़ीरो हो जाएगी, and so on. Next time में जब ये आपका अगेन कंपैरिजन होगा तो वन होगी, ज़ीरो होगी एंड सो ऑन। तो ये आपका होता है टॉगल मोड। सिमिलरली इसके बाद हम लोगों के पास यहाँ पर clear O C two on compare match है। इस कंडीशन में बेसिकली होगा क्या, आपका ये जो सेवनटीन्थ नंबर पिन है इसमें अगर वैल्यू हाई इनिशियली आ रही है तो जैसे ही कंपैरिजन मैच होगा वैसे ही आपका ये जो पर्टिकुलर पिन है यहाँ पर आपकी वैल्यू लो हो जाएगी। सेम इसके बाद आपके पास फोर्थ ऑप्शन ये है कि आप यहाँ पर अपने ओ सी टू को सेट कर सकते हैं जब भी आपका कंपैरिजन मैच होता है। तो इस कंडीशन में अगर आपका इनिशियली पिन लो है तो जैसे ही आपका यहाँ पर कंपैरिजन मैच होगा उस कंडीशन में यहाँ पर जो वैल्यू है वो लो से हाई हो जाएगी। तो मोस्ट ऑफ द टाइम हम लोगों को यहाँ पर टॉगल मोड को ही सेलेक्ट करना होता है। तो टॉगल मोड के लिए आप लोगों ने यहाँ पर वैल्यूज़ ज़ीरो और वन देनी होंगी। और यहाँ पर आपको ध्यान देना है जब भी आप ओ सी टू को यूज़ करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर इस पर्टिकुलर पिन को एज आउटपुट पिन डिफाइन करना पड़ेगा। तो ओ सी टू जो है वो बेसिकली आपका पी बी थ्री के साथ मल्टीप्लेक्स्ड होता है। तो आपको इसको अगर आउटपुट डिफाइन करना है तो आपको यहाँ पर D D R B register को यूज़ करना होगा और वहाँ पर आप पी बी थ्री जो पिन है उसको एज आउटपुट पिन डिफाइन करेंगे। और यहाँ पर आपको एक चीज़ और ध्यान देनी है, डी डी आर को डिफाइन करने से पहले आप लोगों ने अपने कंपेयर आउटपुट मोड को डिफाइन करना होगा। मतलब कि सबसे पहले आपको यहाँ पर T C C R two register में अपनी वैल्यूज़ को सेट करना होगा, उसके बाद ही आप लोग यहाँ पर D D R B register को सेट करेंगे।
यहाँ पर अगर आप D D R B register के थ्रू पी बी थ्री को पहले ही आउटपुट डिफाइन कर दें और उसके बाद T C C R two में अपने मोड को बताएंगे तो वो लॉजिक आपका यहाँ पर काम नहीं करेगा। सबसे पहले आपने टी सी सी आर में अपने मोड को डिफाइन करना है और उसके बाद आपकी ये जो पर्टिकुलर पिन है इसको आप आउटपुट डिफाइन करेंगे। नेक्स्ट, इसके बाद हम लोगों के पास यहाँ पर सेवेंथ नंबर जो बिट है इसको हम एफ ओ सी टू भी बोलते हैं, या फिर इसको आप बोल सकते हैं फोर्स आउटपुट कंपेयर बिट। ठीक है, तो बेसिकली होता क्या है, हम लोगों के पास यहाँ पर दो रजिस्टर्स होते हैं CTC Mode में, एक आपका T C N T two है और दूसरा आपका ओ सी आर टू है। ठीक है, तो नॉर्मली होता क्या है, हम लोग ओ सी आर टू में यहाँ पर कुछ भी वैल्यूज़ देते हैं ज़ीरो से टू फिफ्टी फाइव के बीच में। सपोज अगर आपने यहाँ पर वैल्यू टू हंड्रेड दी है, ठीक है, तो होगा क्या, यहाँ पर T C N T two की वैल्यू हर एक क्लॉक पल्स के साथ इंक्रीज होती रहेगी। ये इनिशियली आपकी ज़ीरो है तो ज़ीरो से ये वन टू थ्री होगी और हर बार ये जो आपकी वैल्यूज़ हैं ये बेसिकली कंपेयर होती रहती हैं। और जब आपका यहाँ पर कंपैरिजन दोनों का हो जाता है, मतलब कि जब आपके T C N T two की वैल्यू इक्वल हो जाती है ओ सी आर टू के, तो उस कंडीशन में हम बोलते हैं यहाँ पर कंपैरिजन मैच हो चुका है। ठीक है, now suppose अगर आप यहाँ पर फोर्सफुली कंपैरिजन मैच करवाना चाहते हैं तो उस केस के लिए हम लोग यहाँ पर F O C two bit को वन देते हैं। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पर ध्यान देना है कि आपका जो F O C two bit है ये सिर्फ नॉन PWM मोड्स में यूज होती है, मतलब कि नॉर्मल मोड और CTC Mode में आप इसको यूज कर सकते हैं। जब आप यहाँ पर PWM मोड्स में अपने Timer को यूज करेंगे तो उस कंडीशन में आपने ये जो पर्टिकुलर बिट है इसको ज़ीरो रखना है। और नॉन PWM मोड में अगर आप यहाँ पर फोर्सफुली कंपैरिजन मैच करवाना चाहते हैं, मतलब कि अगर आपकी यहाँ पर suppose T C N T two की वैल्यू फिफ्टी है और दूसरी यहाँ पर वैल्यू आपकी टू हंड्रेड है जो कि मैच नहीं हो रही हैं, फिर भी अगर आप फोर्सफुली मैच करना चाहते हैं तो आपको बेसिकली यहाँ पर इस पर्टिकुलर बिट को एफ ओ सी टू को वन राइट करना पड़ेगा। ठीक है, तो जैसे ही आप इसको वन राइट करेंगे वैसे ही आप लोगों का यहाँ पर फोर्सफुली कंपैरिजन मैच हो जाएगा। और जब भी आप लोग यहाँ पर फोर्सफुली कंपैरिजन मैच करेंगे उस कंडीशन में हम लोगों का ओ सी एफ टू जो फ्लैग बिट है वो सेट नहीं होता है और साथ ही आपका यहाँ पर जो Timer है वो रिलोड या फिर क्लियर भी नहीं होता है। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आप लोग ओ सी टू पिन के थ्रू अपने आउटपुट को चेंज कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू कॉम टू जीरो और टू वन बिट्स। नेक्स्ट, इसके बाद हम लोगों के पास यहाँ पर T C N T two register है, इसको हम Timer काउंटर टू रजिस्टर भी बोलते हैं। तो ये जो रजिस्टर है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इनिशियली इसकी जो वैल्यू होती है वो आपकी ज़ीरो होती है। और ये जो वैल्यूज़ होती हैं ये आप लोगों की ऑटोमेटिकली इंक्रीमेंट या फिर डिक्रीमेंट होती है with respect to clock pulse. और यहाँ पर आपको ध्यान देना है CTC Mode में आप लोगों की ये जो वैल्यूज़ होंगी हमेशा इंक्रीमेंटिंग मोड में ही रहेंगी। और ये हम लोगों का 8 बिट का रजिस्टर है, तो इसमें जो वैल्यूज़ हैं आपकी 0 से 255 के बीच में ही वेरी कर सकती हैं। और जब भी आप लोग यहाँ पर अपने Timer को नॉर्मल मोड में यूज़ करेंगे उस कंडीशन में अगर आपके T C and T two की वैल्यू ओवरफ्लो होती है, या फिर आप कह सकते हैं जब भी आपके T C and T two की वैल्यू 255 से एक्सीड करेगी, वैसे ही हम लोगों का जो Timer है वो यहाँ पर रीसेट कर जाता है, या आप कह सकते हैं आपके T C and T two की वैल्यू 255 से अगेन ज़ीरो हो जाती है। वहीं सेकेंडली अगर आप यहाँ पर CTC Mode में अपने Timer को रन करेंगे तो उस कंडीशन में जब भी आपका कंपैरिजन मैच होगा वैसे ही आपके T C and T two की वैल्यू रीसेट हो जाती है। मतलब कि अगर आपका ओ सी आर टू में वैल्यू आपने 100 दी है तो आपके यहाँ पर जो Timer काउंटर की वैल्यू है, या फिर आप कह सकते हैं T C and T two की वैल्यू है 100 होने के बाद अगेन कंपैरिजन मैच होते ही वो ज़ीरो रिसेट हो जाएगी। नेक्स्ट, इसके बाद हम लोगों के पास ओ सी आर टू रजिस्टर है, इसको हम लोग आउटपुट कंपेयर रजिस्टर भी बोलते हैं। और ये रजिस्टर अपने अंदर 8 बिट की वैल्यू को होल्ड करता है और जो भी वैल्यू आप इस पर्टिकुलर रजिस्टर में देंगे वो जो वैल्यू है उसको हम कंटिन्यूअसली कंपेयर करते रहते हैं अपने T C and T two register की वैल्यू से। बाय डिफॉल्ट आपकी जो ओ सी आर टू की वैल्यू है वो ज़ीरो ज़ीरो होगी और यहाँ पर जब भी आपके ओ सी आर टू की वैल्यू इक्वल हो जाती है T C and T two की वैल्यू के, उस कंडीशन में हम बोलते हैं आउटपुट कंपैरिजन मैच हो चुका है। तो जैसे ही आपका यहाँ पर आउटपुट कंपैरिजन मैच होता है उस कंडीशन में आप चाहें तो आउटपुट कंपेयर इंटरप्ट को भी जनरेट कर सकते हैं और चाहें तो आप लोग यहाँ पर अपनी वेव फॉर्म्स को जनरेट कर सकते हैं ओ सी टू पिन के थ्रू। नेक्स्ट, इसके बाद हम लोगों के पास टी I am S के रजिस्टर है, इसको हम लोग Timer इंटरप्ट मास्क रजिस्टर भी बोलते हैं। और ये जो रजिस्टर है ये बेसिकली कॉमन है हम लोगों के Timer 0, 1 और 2 के लिए। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे जो हम लोगों के सिक्स्थ और सेवेंथ नंबर बिट है ये बेसिकली आपके Timer 2 के साथ यूज होती है। और अगर आप बात करें CTC Mode की, तो CTC Mode में हम लोगों का जो सेवेंथ नंबर बिट है सिर्फ यही बिट यूज होगी। इस सेवेंथ नंबर बिट को हम लोग ओ सी आई ई टू भी बोलते हैं और बेसिकली ये जो बिट है आउटपुट कंपेयर मैच इंटरप्ट को इनेबल करने के लिए यूज होती है। तो अगर आप यहाँ पर इंटरप्ट को यूज करना चाहते हैं तो सबसे पहले हम लोगों को अपने ग्लोबल इंटरप्ट को इनेबल करना होता है, जिसके लिए आप लोग एस आर ई जी या फिर स्टेटस रजिस्टर की जो आई बिट होती है उसको वन सेट करते हैं। और इस चीज़ के लिए बेसिकली आपको सी लैंग्वेज में बाय डिफ़ॉल्ट एक फंक्शन मिलता है एस ई आई नाम से, तो आप डायरेक्टली उस फंक्शन को कॉल करके भी अपने ग्लोबल इंटरप्ट को इनेबल कर सकते हैं। यहाँ पर ग्लोबल इंटरप्ट को इनेबल करने के बाद आपको ज़रूरत होती है लोकल इंटरप्ट को इनेबल करने की। तो लोकल इंटरप्ट को इनेबल करने के लिए हम लोग यहाँ पर O C I E two जो बिट है इसको वन दे देंगे। तो जैसे ही आप इस बिट को वन देंगे वैसे ही आपका आउटपुट कंपेयर मैच इंटरप्ट जो है वो इनेबल हो जाता है। नेक्स्ट, इसके बाद हम लोगों के पास यहाँ पर T I F R register है, इसको हम लोग इंटरप्ट फ्लैग रजिस्टर भी बोलते हैं। और ये रजिस्टर भी हम लोगों की कॉमन होती है Timer 0, 1 और 2 के लिए। यहाँ पर आप देख पाएंगे हम लोगों का जो सिक्स्थ और सेवेंथ नंबर बिट है ये हम लोगों का यूज होता है Timer 2 के साथ। और CTC Mode की अगर आप बात करें तो CTC Mode में मोस्ट ऑफ द टाइम आप लोग यहाँ पर सेवेंथ नंबर बिट को ही यूज करते हैं। ये जो सेवेंथ नंबर बिट है इसको हम लोग ओ सी एफ टू भी बोलते हैं, जिसका मतलब है आउटपुट कंपेयर फ्लैग बिट, ठीक है। तो जब भी आप लोगों का यहाँ पर कंपैरिजन मैच होता है, मतलब कि जब भी आपके T C and T two की वैल्यू इक्वल होती है ओ सी आर टू की वैल्यू के, उस कंडीशन में हम लोगों का जो ओ सी एफ टू बिट है वो ऑटोमेटिकली वन सेट हो जाती है। अब जब भी आप लोगों का यहाँ पर ओ सी एफ टू सेट होता है, इसको क्लियर करने के दो तरीके हैं। पहला तरीका ये है कि आप इंटरप्ट के थ्रू अपने I S R को एग्जीक्यूट करें। तो जैसे ही आपका I S R execute होगा वैसे ही हम लोगों का हार्डवेयर ऑटोमेटिकली इस पर्टिकुलर बिट को रिसेट कर देता है। और यहाँ पर अल्टरनेटिव तरीका ये है कि अगर आप ओ सी एफ टू को क्लियर करना चाहते हैं तो आपको बेसिकली इस पर्टिकुलर फ्लैग को प्रोग्रामिंग के थ्रू लॉजिक वन देना पड़ेगा। मतलब कि प्रोग्रामिंग के थ्रू आप इसको बेसिकली वन करेंगे और वन करते ही आपका ये खुद से ऑटोमेटिकली क्लियर हो जाएगा। सो, अगर आप लोग यहाँ पर CTC Mode के साथ इंटरप्ट को यूज़ करना चाहते हैं तो सबसे पहले हम लोगों को अपने ग्लोबल इंटरप्ट को इनेबल करना होगा। ग्लोबल इंटरप्ट को इनेबल करने के लिए आपको S R E G register की जो आई बिट होती है इसको वन करना होता है। इसके बाद आपको अपने लोकल इंटरप्ट को इनेबल करना होगा। लोकल इंटरप्ट को इनेबल करने के लिए आपको टी I am S के रजिस्टर की ओ सी आई ई टू जो बिट है इसको वन करना होगा। अब जैसे ही आप लोग यहाँ पर अपने लोकल और ग्लोबल इंटरप्ट को इनेबल करेंगे वैसे ही अगर आपका यहाँ पर कंपैरिजन मैच हो जाता है तो यहाँ पर हम लोगों का जो T I F R register है इसकी सेवेंथ बिट या फिर जिसको आप ओ सी एफ टू बोलते हैं ये ऑटोमेटिकली वन सेट हो जाती है। और जैसे ही आपका ये बिट वन सेट होगी या फिर ये फ्लैग आपका वन होगा, वैसे ही हम लोगों का जो Microcontroller है या फिर जो सी पी यू है आपके इंटरप्ट हैंडलिंग वेक्टर में जाता है। मतलब आप कह सकते हैं कि आपका यहाँ पर जो आईएसआर है वो एग्जीक्यूट होता है और जैसे ही आपका यहाँ पर आईएसआर एग्जीक्यूट होकर अगेन प्रोग्राम मेन में आएगा, वैसे ही हम लोगों का जो OCF2 है वो अगेन ज़ीरो हो जाता है। सो, ये हम लोगों के रजिस्टर्स की सेटिंग है CTC Mode के लिए। I hope आप लोगों को इतनी चीज़ें समझ आ गई होंगी। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग CTC Mode के कुछ प्रोग्राम्स के एग्जाम्पल देखेंगे। सो, बने रहिएगा आप लोग मेरे साथ। बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ आप लोग ज़रूर से शेयर करें जो इस टेक्नोलॉजी को सीखना चाहते हैं। So thank you so much for watching. जय हिंद, जय भारत।